Hello Friends, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो हमारी जो JavaScript की सीरीज चल रही है उसका थर्टी फिफ्थ वीडियो है। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे कि अगर हम JavaScript के थ्रू कोई नया टैग ऐड करना चाहते हैं तो किस तरीके से उसे कर सकते हैं। यहाँ पे टैग का मतलब यह है कि अगर मैं कोई एलिमेंट ऐड करना चाहूँ, उसमें कोई कंटेंट डालना चाहूँ तो कैसे डाल सकता हूँ। तो मतलब फ्रेंड्स बेसिकली मेरा ये है कि लेट से हमारे पास एक यूएल है, यूएल के अंदर हमारे पास एलआई है, एक है Vishal, एक है लेट से अमित, एक है हमारे पास सुमित। इस यूएल का एक आईडी ले लेते हैं, लेट से बॉक्स। हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि हम यहां पे JavaScript के थ्रू सुमित के बाद कोई चीज ऐड करना चाहते हैं, या फिर एक बोल सकते हैं एलआई हम ऐड करना चाहते हैं। अगर मैं इसे व्यू सोर्स करूंगा तो मुझे ये डेटा इस हिसाब से दिखता है। तो अब अगर हमें JavaScript के थ्रू ऐड करना है तो इसके लिए हमें अगेन डॉक्यूमेंट के पास जाना पड़ेगा और डॉक्यूमेंट के कुछ फंक्शंस हैं जिनका यूज करना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग बोलेंगे लेट, लेट से मैं बना लेता हूं एक box is equal to document dot get element by ID, इसमें डाल देते बॉक्स। अब यहां पे ये जो बॉक्स आईडी है मैं क्यों ले रहा हूं, क्योंकि इस पर्टिकुलर आईडी के अंदर हमारे एलआई है जहां पे हमें एक नया एलआई ऐड करना है। ये बॉक्स से कंफ्यूज मत होइएगा, ये बॉक्स आईडी थी और ये एक वेरिएबल है। लेट से मैं इसको बोल देता हूं, अ, एलआई बॉक्स, जिससे आपको कहीं पे यहां पे कंफ्यूजन ना हो। इसके बाद अगर हमें एक नया एलआई ऐड करना है तो उसके लिए हमें उसका एक एलिमेंट Create करना पड़ेगा। तो मैं बोल दूंगा लेट न्यू एलआई। यहां पे न्यू एलआई नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया है और हम बोलेंगे डॉक्यूमेंट डॉट, यहां पे एक नया मेथड आएगा हमारे पास C R E A T E create element, और यहां पे हम हमारे एलिमेंट का नाम बताएंगे यानी कि एलआई। अगर मैं ये जो आउटपुट आया, अगर आपको इसको कंसोल में दिखाऊं तो देखिए क्या आएगा, कंसोल डॉट लॉग। एक बार चलेंगे स्क्रीन में, राइट क्लिक इंस्पेक्ट कंसोल, तो देखिए यहां पे ऑटोमेटिकली इसने क्या करा, एक li का टैग बनाया और उसे क्लोज करके, ओपन और क्लोज करके आपके सामने ले आया। अब यहां पे अगर हम इस बॉक्स की आईडी के अंदर हमारा ये नया एलिमेंट ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए हमने ये जो आईडी बनाई है हम ये लेंगे डॉट, एक और मेथड है हमारे पास A P P E N D appendChild।
जिस चाइल्ड को ऐड करना है यानी कि इसको ऐड करना है, हम इसे यहाँ पे ऐसे डाल देंगे। एक बार चलेंगे, रीलोड करेंगे तो देखिए एक li का मेरे पास बुलेट पॉइंट जो आता है वो बन गया, पर इसमें कोई भी कंटेंट नहीं है। कंटेंट क्यों नहीं है? क्योंकि हमने कोई कंटेंट डाला ही नहीं है। अब यहाँ पे अगर हम इसमें li में कुछ कंटेंट डालना चाहते हैं तो उसके लिए पहले हमें एक यहाँ पे टेक्स्ट नोड Create करना पड़ेगा। तो मैं बोल देता हूं let li text is equal to document dot, मैंने बोला एक टेक्स्ट नोड, तो हम बोलेंगे यहाँ पे createTextNode, और क्या टेक्स्ट डालना है तो लेट से मैं डाल देता हूं भावित। एक बार अगर मैं आपको खाली इसको प्रिंट करके दिखाऊं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग, तो ये देखिए यहाँ पे ये जो टेक्स्ट हमने डाला ये खाली मुझे डायरेक्टली यही प्रिंट कर देता है। अब इसके बाद अगला काम हमारा यहाँ पे ये है कि ये जो टेक्स्ट हमने बनाया है इस टेक्स्ट को हमें इस li में डालना है। तो सिंपल, जैसे हमने ये appendChild किया था इसी तरीके से हम इस बार हमारा जो न्यू li है डॉट appendChild और इसमें ये जो हमने टेक्स्ट बनाया है ये डाल देंगे। एक बार चलेंगे रीलोड, तो अब देखिए ये हमारे सामने जो भावित करके हमने रिकॉर्ड ऐड करना था वो अब हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप कोई नया डेटा इसमें ऐड करना चाहते हैं आप वो कर सकते हैं। लेट से मैं यहाँ पे इसकी जगह जतिन बोल दूंगा तो ये जतिन को ऐड कर देगा। सेम टाइम पे अगर मैं कुछ और रिकॉर्ड ऐड करना चाहता हूं तो इसी तरीके से मैं कुछ और रिकॉर्ड भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूं। अब आप ये सोच सकते हैं कि यार ये जो देखा हमने पूरा, इसका फायदा क्या है, इस ऐसी रिक्वायरमेंट हमारे सामने आती कहां पे है। तो मैं अब आपको एक बार वो दिखाता हूं। तो लेट्स से एज्यूम करते हैं कि हमने एक यहां पे बटन बनाया, तो मैंने बोला input type B U T T O N button, इस पे एक डाला मैंने ऑन क्लिक का फंक्शन, ये हम लोग पहले ही देख चुके हैं जब हमने इवेंट के बारे में भी डिस्कस किया था। तो मैं बोल देता हूं ऐड न्यू li, एक फंक्शन बनाया मैंने और इसकी एक वैल्यू रखी ऐड मोर। इसको बंद करते हैं। अब एक ये नाम से फंक्शन बनाते हैं। तो हमने बोला कि हमने एक फंक्शन बनाया और ये सारा का सारा कोड जो है मैं मेरे फंक्शन के अंदर डाल देता हूं। अब देखिएगा ये किस तरीके से चलेगा। जतिन, जतिन, जतिन।
तो आपने कई बार वेबसाइट में देखा होगा कि आपके पास फॉर्म्स आते हैं जहां पे अगर आपको मल्टीपल फील्ड ऐड करने हैं तो आप ये तरीका यूज कर सकते हैं। यहां पे हम ये भी कर सकते हैं कि मैं एक टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूं। तो मैंने बोला यहां पे इनपुट टाइप टेक्स्ट, इसकी एक आईडी ले लेते हैं नेम नाम से, और जब हम यहां पे क्लिक करते हैं तो मैं इस टेक्स्ट बॉक्स से वो डेटा लूंगा और उसको यहां पे ऐड करता रहूंगा। तो ये जतिन की जगह पे हम लोग एक वेरिएबल ले लेते हैं, let name is equal to document D O C U M E N T dot get element by I D, I D है हमारी नेम डॉट वैल्यू, और ये नेम को मैं यहां पे अपेंड करा देता हूं इस तरीके से। अब देखिए रीलोड करा, मैंने बोला यहां पे भावित ऐड हो गया, मैंने बोला यहां पे नमित ऐड हो गया। अब इसके बाद एक चीज और है कि जैसे ही मैं कोई डेटा ऐड करता हूं, मैं चाहता हूं कि जो डेटा ऐड हुआ है उसके बाद मेरा टेक्स्ट बॉक्स यहां से खाली हो जाए, वो भी पॉसिबल है। यहां से हम लोग हमारा डेटा ले रहे हैं और इसी को मैं जो मेरा अपेंड हो जाता है यहां पे इज इक्वल टू ब्लैंक कर देता हूं। That's it. चलेंगे एक बार, देखिए हमने डाला भावित ऐड, हमने डाला नमित ऐड। चलिए इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई क्लास ऐड करनी है जब भी कोई रिकॉर्ड ऐड होता है, वो भी पॉसिबल है। हम लोग क्या कर सकते हैं, जब हम लोगों ने ये li बनाया यहां पे, इसी में मैं क्लास डाल देता हूं। मैं बोल सकता हूं dot class name is equal to new li ABC। मतलब मैं एक साथ यहां पे दो क्लासें डाल रहा हूं, न्यू li भी और एबीसी भी। यहां पे आए, हमने कोई रिकॉर्ड ऐड करा, राइट क्लिक इंस्पेक्ट कर लेते हैं एक बार, थोड़ा ऊपर करते हैं इसे, यूएल खोलते हैं तो देखिए ये क्लास आ गई। इसी तरीके से अगर आपको आईडी डालनी है, न्यू li डॉट आईडी कर सकते हैं, कोई भी क्लास आईडी का नाम जो डालना चाहे वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। हमने बोला ऐड मोर, तो ये देखिए आईडी भी आपकी यहाँ पे आ गई। तो ये जो हमने फ्रेंड्स तरीका देखा है यहाँ पे, मैं इससे कमेंट आउट कर देता हूँ क्योंकि इसकी अभी जरूरत नहीं है। तो ये जो हमने तरीका देखा यहाँ पे हम लोगों ने createTextNode नाम के एक मेथड का यूज करा। अगर आप चाहें तो आप इसकी जगह प्रॉपर्टी का भी यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, हमें इसकी कोई जरूरत नहीं है और इसकी भी कोई जरूरत नहीं है। हम लोग यहां पे डायरेक्टली प्रॉपर्टी यूज करेंगे textContent. तो इसके अंदर ये जो हमने li बनाया, मैं यहां बोल सकता हूं this dot textContent.
textContent नाम की जो प्रॉपर्टी है वो क्या करेगी, ऑटोमेटिकली ये डेटा लेगी और सीधा यहाँ पे ऐड कर देगी। इसके लिए फिर आपको भी ये जो ये वाला हमने जो li के अंदर हम लोगों ने टेक्स्ट डालने का जो प्रोसेस करा था उसकी अपेंड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हिट करेंगे तो उसी तरीके से आपका जो आउटपुट है वो यहाँ पे चलता रहेगा। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, किस तरीके से आपको अगर अपेंड करना होता है तो आप कर सकते हैं। एक हमने पहले पढ़ा था डॉट इनर एच टी एम एल, तो इनर एच टी एम एल क्या करता था, पूरे का पूरा अंदर के एच टी एम एल को ही हटा के ऐड कर देता है। पर अपेंड क्या करता है, आपके उसी बॉक्स के अंदर एंड में किसी चीज को डाल देता है। इसी तरीके से हमारे पास और भी काफी चीजें आएंगी, उनको हम लोग वन बाय वन देखेंगे। फिलहाल हमने यहाँ पे जो परफॉर्म करा वो ये करा। एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो डेटा अभी आपका ऐड हो रहा है ये खाली फ्रंट एंड लेवल पे हो रहा है। जब भी पेज रीलोड होता है तो ये हट जाता है। अगर आप चाहते हैं कि जब मैंने बटन पे क्लिक कर रहा हूं तो ये डेटा सेव भी हो, तो उसके लिए फिर हमें यहाँ पे डेटाबेस का यूज करना पड़ेगा, जो नॉर्मली हम लोग हमारा जब एजेक्स का प्रोसेस होता है या इस तरीके की टू डू एप्लीकेशन बनाते हैं तो देखते हैं, जो हम हमारे आने वाले जो आगे के वीडियोस होंगे वहां पे डिस्कस करेंगे। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो। आई होप जो अपेंड करने का, क्रिएट टेक्स्ट, createElement करने का, नोड का जो कॉन्सेप्ट होता है आपका, वो यहाँ पे कंप्लीटली क्लियर हुआ होगा। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और मेरे वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you.